जितनी इंतिविव mustai उसका ब्यान आ रहा है। तो कहीं कहीं लगता है कि उसकी संदी स्वाजित में अगर कोई एक विक्टिम अपने ब्यान को बारा बार बदलता है तो भी अपने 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 संधी काली है। और इसके ब्यान को आप देखें कभी कहते हैं कभी कहते हैं कि मेरी भावी ने बुलाया था कभी कहते हैं इसके बार बार ब्यान बदाना और उसके साथ फिजिकल बिश्टी बनाते हुए पाया जाना इसादी की बात करती है अगर उसकी भावी ने बुलाया था तो दिने बुलाती हो कभी कोई शादी विया की बात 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 वाथ कि आस नहीं हो रहागा रात में दो बजे बुला आप उभी एक महिला एक पर पुरुस को अपने सब्सक्राइब पर भावी एक गर्जीन फीजिन लेकि बड़ा लिया आप रहती है उसके भावी नमारने में है नमारने में हो आर्थी ने बुलाया भाई ने मारा आप तक को बहुत बहुत गलत तरीके से सब्सक्राइब कि रात के दो बजे अगर किसी के घर को लड़का आता है तो तो पिटाएगा है अधिकतर लोग ऐसा बात कहरे है तो सर एक बालीग लड़की अगर रात को किसी लड़का को अपने घर इंवाइट करती है बुलाती है तो क्या एक राइन पहली बात है कि आप किसी को कभी अपने घर बुलाती है अगर किसी को अपने घर बुलाकी उसकी हत्या कर देना यह अपर आप रात है सर इस केस को आप अपने मज़ये से किस तरी के सिरे है अर्ती ने बुलाया आर्ती के कारण वह आया आर्ती के प्लानिंग ने इनवाल था और आर्ती पालिंग मारा गया कहीं न कहीं अगर ये केस को दोनों तरफ के परिवारों के तरफ नजरिय से देखा जाए तो यहां पर आरती और छोटू के पापा का कहना है कि आरती ही अब मेरा छोटू है हम अपना बेटा की तरह रखेंगे तो इसके कहीं ने लग रहा है कि आर्थी को छोटों के पैरेंस अपने बस में करने हैं वो दबाव में